नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Arpita शर्मा क्लासेस में। ये है हमारा last lap marathon on Indian polity for UPSC CSE। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले बात कर रहे हैं कि Unacademy यहाँ पे लेके आया आपके लिए बहुत एक बेहतरीन सा ऑफर, ठीक है। और ये ऑफर आपको है 18 अगस्त तक अवेलेबल। और इसमें यहाँ पे Unacademy आपको प्रोवाइड कर रहा है कि अगर आप अभी लेते हैं Unacademy का UPSC plus combo offer, तो यहाँ पे आपको क्या प्रोवाइड होगा, यहाँ पे आपको सारे के सारे फ्री डिस्काउंट मिलेगा OPTIONAL TEST SERIES पे, एक्सटेंशन हो जाएगा मेंस तक, CSE एश्योर भी यहाँ पे मिलेगा आपको, नोट्स मिलेंगे, टेस्ट सीरीज मिलेंगी, फिर उसके बाद आपको OPTIONAL सब्जेक्ट भी यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप इसे जल्दी से ले सकते हैं, एक ईयर सब्सक्रिप्शन जो है उसके लिए भी और सेकंड ईयर सब्सक्रिप्शन जो है उसके लिए भी यहाँ पे ये चीजें आपको अवेलेबल रहेंगी। तो ये है Unacademy का फ्रीडम ऑफर जो है आपका प्लस UPSC कॉम्बो ऑफर, और इसमें लेने के लिए आप Arpita10 कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट ईयर, एक ईयर के सब्सक्रिप्शन पे 27,000 का ऑफ मिल रहा है। फिर उसके बाद अगर 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो 40,000 का, और 3 ईयर का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो 52,000 का यहाँ पे आपको ऑफ मिल जाएगा, जिसमें आपको OPTIONAL TEST SERIES, prelims, mains, test series सब कुछ यहाँ पे Unacademy क्या कर रहा है, प्रोवाइड करके दे रहा है। और ये ऑफर आपके कब तक चलेंगे, 18 अगस्त तक यहाँ पे ये ऑफर आपके पास है। तो जल्दी से इन ऑफर को ग्रैब करें और Unacademy पे अगर आप कोई भी ऑफर लेना यहाँ पे चाहते हैं तो उसके लिए आप Arpita10 कोड का क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। और जैसे ही आप Arpita10 कोड का इस्तेमाल करेंगे आपको 10% का ऑफ मिल जाएगा Unacademy पे अवेलेबल सारे सब्सक्रिप्शंस पे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है दोस्तों यहाँ पे Election Commission, ठीक है। तो इससे पहले हम लोगों ने फाइनेंस कमीशन किया, अब हम आ गए हैं अपने Election Commission पे। चलिए बात करते हैं Election Commission के बारे में। तो ये एक परमानेंट और इंडिपेंडेंट बॉडी है, ध्यान रखिएगा, पूरी तरीके से स्वतंत्र बॉडी है, इंडिपेंडेंट बॉडी है। आर्टिकल थ्री ट्वेंटी फोर जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो यहाँ पे इसे पावर देता है सुपरिटेंडेंस की, डायरेक्शन की, कंट्रोल ऑफ इलेक्शन, कहाँ कहाँ पे, पार्लियामेंट, स्टेट लेजिस्लेचर, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट, मतलब इनके इलेक्शन यहाँ पे कौन कराता है conduct, Election Commission of India कराता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा पंचायतों के election Election Commission of India नहीं कराता, इसके लिए स्टेट Election Commission जो हैं वो इन इलेक्शंस को यहाँ पे कंडक्ट कराते हैं। बात करते हैं कंपोजिशन की Election Commission of India की। तो यहाँ पे एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और साथ में इलेक्शन कमिश्नर्स भी होते हैं, और वो इलेक्शन कमिश्नर्स के नंबर्स कितने होंगे ये यहाँ पे कौन डिसाइड करता है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यहाँ पे डिसाइड करते हैं। ध्यान रखिएगा कौन, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। और इन सबकी जो अपॉइंटमेंट होती है यहाँ पे, चाहे वो इलेक्शन कमिश्नर हो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, सबकी अपॉइंटमेंट यहाँ पे कौन करते हैं, प्रेसिडेंट साहब यहाँ पे करते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि जब इलेक्शन कमिश्नर के साथ साथ और इलेक्शन कमिश्नर्स यहाँ पे होते हैं तो यहाँ पे जो एक इलेक्शन कमिश्नर होगा वो यहाँ पे इसका चेयरमैन की तरह पे क्या करने लग जाएगा, रोल यहाँ पे परफॉर्म करने लग जाएगा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर यहाँ पे बन जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे प्रेसिडेंट जो होते हैं रीजनल कमिश्नर्स को भी यहाँ पे अपॉइंट करते हैं, किसे असिस्ट करने के लिए, Election Commission को असिस्ट करने के लिए, ठीक है।
बात करते हैं इनके condition of service and tenure की। तो ये सारी चीजें जो भी होती हैं, सर्विस कंडीशन क्या होगी, टेन्योर क्या होगा, इन सभी का ये सब कुछ यहाँ पे डिसाइड किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। 1950 तक यहाँ पे जब हमारा 1950 में जब हमारा Election Commission बना और जब तक 80, 1989 तक Election Commission हमारा रहा, ये एक सिंगल मेंबर बॉडी हुआ करता था। बाद में आगे चल के ये एक क्या हुआ, मल्टी मेंबर बॉडी बन गई, क्योंकि 16 अक्टूबर 89 से प्रेसिडेंट ने यहाँ पे दो और Election Commission को यहाँ पे ऐड कर दिया, इलेक्शन कमिश्नर्स को, क्योंकि यहाँ पे वोटिंग एज को रिड्यूस कर दिया गया था 21 से 18, तो वर्कलोड बढ़ गया था। तो इस वर्कलोड को कम करने के लिए क्या किया गया, यहाँ पे और इलेक्शन कमिश्नर्स यहाँ पे ऐड कर दिए गए, ठीक है। तो ये एक मल्टी मेंबर बॉडी है, तीन मेंबर्स होते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए बात करते हैं कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं और दो अलग इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं, सबकी पावर इक्वल होती है, सैलरी, अलाउंसेस और बाकी सब चीजें इक्वल होती हैं, और इनकी जो पावर सब कुछ होती है वो सब कुछ सेम रहती है जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट के बराबर, ठीक है। तो हर चीज में ये जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट के बराबर होते हैं। तो अगर यहाँ पे इन इलेक्शन कमिश्नर्स के बीच में अगर किसी भी तरीके का आपस में किसी फैसले को लेकर डिस्प्यूट हो जाता है तो यहाँ पे मेजॉरिटी से क्या किया जाता है, फैसले लिए जाते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं कि जो इनका टेन्योर होता है वो होता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर का, वो होता है 6 ईयर का या फिर 65 एज तक का, दोनों में से जो भी पहले एक्वायर हो जाए, ठीक है। और ये कभी भी रिजाइन करके अपनी पोस्ट से यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इस्तीफा दे सकते हैं और साथ में इन्हें इस पोस्ट से हटाया भी जा सकता है। बात करते हैं इंडिपेंडेंस की, तो यहाँ पे इन्हें सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर मिला है, मतलब इन्हें निकाला इसी तरीके से जा सकता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जैसे यहाँ पे जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट को निकाला जाता है। ध्यान रखिएगा ये केवल चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए अवेलेबल है, ठीक है, जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट की तरह निकाला जा सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं कि यहाँ पे एक क्या होगा, यहाँ पे एक रेजोल्यूशन पास होगा, मतलब किस तरीके से निकलेगा, रेजोल्यूशन पास होगा both houses of the parliament में, और ये रेजोल्यूशन आपका पास होना चाहिए स्पेशल मेजोरिटी से on the basis of proved misbehaviour और इनकैपेसिटी, तभी यहाँ पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर को यहाँ पे निकाला जा सकता है। तो इसका मतलब ये है he does not hold office till the pleasure of the president, मतलब प्रेसिडेंट की इच्छा से ये ऑफिस नहीं यहाँ पे रखते हैं, आम बात है जब तक ये पास, जब रेजोल्यूशन पास होगा तभी इन्हें निकाला जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं सर्विस कंडीशन जो होती है चीफ इलेक्शन कमिश्नर की, वो can not be varied on his disadvantage after appointment. तो मतलब यहाँ पे एक बार जो इनकी अपॉइंटमेंट के समय जो इनकी सर्विस कंडीशन फिक्स हो जाती है उन्हें यहाँ पे आगे नहीं बदला जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं जो अदर इलेक्शन कमिश्नर और रीजनल कमिश्नर होते हैं वो तभी निकाले जा सकते हैं जब रिकमेंडेशन वहां पे मिल जाए किसकी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कुछ फ्लॉज की बात करते हैं यहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए हैं इनसे रिलेटेड। तो कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे इनकी किसी भी तरीके की क्वालिफिकेशन को कुछ नहीं बताता है, ठीक है, कि ये किस तरीके की क्वालिफिकेशन रखेंगे। दूसरी बात, यहाँ पे इनका जो टर्म है मेंबर्स का, उन्हें यहाँ पे नहीं इसने बताया। मेंबर ऑफ इलेक्शन कमिश्नर का जो टर्म होगा उसे यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं करता है और यहाँ पे इन्हें डिबार नहीं करता है from further appointment in government, ठीक है। तो ये कुछ इसमें फ्लॉज थे।
अब बात करते हैं पावर ऑफ फंक्शन की। तो लंबे चौड़े पावर फंक्शन है, ठीक है, Election Commission के, इन सभी के इलेक्शन कराने से कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन है, एडवाइजरी फंक्शन है, क्वासी जुडिशियल फंक्शन है। तो देखते हैं डिटेल में इन सभी फंक्शंस को। तो सबसे पहली बात है कि ये टेरिटरीज को डिफाइन करते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसीज को according on the basis of delimitation commission, कि कौन सी टेरिटरी कितनी बड़ी होगी, कहां से किस तरीके से इलेक्शन होगा। इलेक्ट्रल रोल्स जो होते हैं उन्हें रजिस्टर कराते हैं, सभी वोटर्स का नाम उसमें डालना, ये सारी जिम्मेदारी होती है। नोटिफाई करते हैं date and schedule of the elections, ठीक है, और जो पेपर होते हैं उन्हें वेरीफाई करते हैं नॉमिनेशन पेपर को। पॉलिटिकल पार्टी को रिकॉग्निशन देना भी Election Commission का काम है। किसी तरीके का डिस्प्यूट हो जाता है इलेक्शन सिंबल में या फिर बाकी सब चीजों में, तो उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करता है। फिर उसके बाद अगर कोई भी डिस्प्यूट होगा तो उसे रिजॉल्व करेगा कि किस तरीके से दोनों पार्टीज के बीच में प्रॉब्लम खत्म हो जाए। कोड ऑफ कंडक्ट को यहाँ पे बताता है कि क्या कोड ऑफ कंडक्ट होंगे इलेक्शन के समय में, ठीक है। रोस्टर यहाँ पे जारी करता है कि यहाँ पे किस तरीके से पॉलिटिकल पार्टी रेडियो रेडियो पे, टीवी पे सब अपनी अपनी क्या कर सकते हैं, प्रचार कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे प्रेसिडेंट साहब को ये, ये बताता है कि डिस्क्वालिफिकेशन जो होना है मेंबर का, ठीक है, उससे रिलेटेड अगर उन्हें कोई बात पूछनी है तो यहाँ पे Election Commission इसकी भी इंफॉर्मेशन इन्हें देता है, ठीक है। और उसी तरीके से गवर्नर को इंफॉर्मेशन देता है स्टेट लेजिस्लेचर में अगर किसी मिनिस्टर का या मेंबर का डिस्क्वालिफिकेशन होना है, ठीक है। और अगर यहाँ पे किसी भी पोल में, इलेक्शन में बूथ कैप्चरिंग हो जाए, वायलेंस हो जाए, तो यहाँ पे पोल को कैंसिल करना है कि नहीं करना, ये भी Election Commission के हाथ में होता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस बार ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं the request of president और governor for requesting for staff. तो प्रेसिडेंट और गवर्नर से यहाँ पे जो स्टाफ है उसके लिए भी यहाँ पे बात Election Commission करता है, जो स्टाफ जरूरी होता है इलेक्शन कराने के लिए, ठीक है। सुपरवाइज करता है पूरी मशीनरी को for free and fair election, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट बात आगे हम करते हैं कि यहाँ पे Election Commission यहाँ पे प्रेसिडेंट साहब को यह भी बताता है कि इस एरिया में इलेक्शन हो पाना अभी पॉसिबल है कि नहीं है, ठीक है। तो ये हम जानते हैं प्रेसिडेंट रूल के समय यहाँ पे इसे बताना होता है कि इलेक्शन हो पाना यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल आगे और बढ़ा दिया जाए, ठीक है। और जो रजिस्टर पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, ठीक है, यहाँ पे वो ये बताता है कि कौन सी नेशनल पार्टी होगी, कौन सी स्टेट पार्टी होगी, तो इनकी भी रिकॉग्निशन यहाँ पे पोल परफॉर्मेंस के ऊपर Election Commission यहाँ पे प्रोवाइड करता है, ठीक है। आगे बात करते हैं कि Election Commission यहाँ पे असिस्ट होता है डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर्स के द्वारा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे ये सारे जो होते हैं ये सिविल सर्विसेज से लिए जाते हैं और टेन्योर बेसिस पे इन्हें अपॉइंटमेंट किया जाता है। स्टेट लेवल में यहाँ पे इलेक्टोरल ऑफिसर होते हैं अलग से, ठीक है, जो यहाँ पे इन्हें असिस्ट करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो होता है वो यहाँ पे रिटर्निंग ऑफिसर का काम करता है और अदर रिटर्निंग ऑफिसर जो है कंस्टिट्यूएंसीज के लिए और प्रिसाइडिंग ऑफिसर बूथ के लिए, ठीक है, पोलिंग बूथ के लिए यहाँ पे ये अपॉइंट यहाँ पे करते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोगों को लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। तो यहाँ पे हमने Election Commission को अच्छे से यहाँ पे खत्म कर लिया है और हमें मेनली यहाँ पे इसके फंक्शंस को ध्यान रखना है कि कौन-कौन से ये काम करता है, और दूसरी चीज यहाँ पे हमें ध्यान रखनी है कि इसका कंपोजिशन, इसकी फॉर्मेशन किस तरीके से होती है। तो Thank you, best of luck. Video को जरूर शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अगर आप Unacademy पे कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो उसके लिए Arpita10 कोड का इस्तेमाल करना ना भूलें। तो thank you, best of luck, take care, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।